बाई 1 ले लिया, 2 ले लिया, 3 ले लिया, 4 ले लिया, 5 ले लिया, 6 ले लिया, आपने लिया कि नहीं? अब जीयो की तरह इसके पीछे भी पढ़ जाईए Airtel की तरफ से एक साल तक मतलब की 31 दिसंबर 2017 तक आपको free मिलने वाला है Airtel 4G data पर इसमें दिक्कत यह है कि आपको 3 GB एक महिने के मिलेगी जो कि बहुत सारे users के लिए पर्याप्थ है Airtel ने इसको 4 जनवरी 2017 से launch किया और आप इसका registration करा सकते हैं 28 फरवरी 2017 से पहले और अगर आप इसका register हो जाते हैं तो आपको हर महिने 2017 के end तक 3 GB 4G data मिलता है और आपको किस तरफ से इसको register करना है इसको कोई आपको form अंभर के नहीं देना है कोई line में नहीं लगना है बस अगर आपके पास एक 3G का SIM है तो उसको 4G में convert करना है और आप इस data के लिए eligible हो जाएंगे और अगर आपके पास एक 4G SIM पहले से ही है तो निराश न होईए एक दूसरा 4G phone लिजिए खरीदी है न कोई भी 4G phone लिजिए और उसमें अपना SIM लगाएंगे बस आपको data मिल जाएगा आपको कोई customer care बात करने जोत नहीं बस यही simple step करना और अगर आपको detail में जालना है किस तरह से आप इस data के लिए eligible हो सकते हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर लिजिए और मेरे वीडियो को देखिए मैं आपको पूरी information देऊंगा इस बारे में और अगर आपको कुछ और जानना या बताना हो तो नीचे दिए के comment section में जरूर mention कीजिए तो अभी के लिए इतना ही अगली वार मेरे आपको फिर मिलूंगा ऐसी नई वीडियो में तब तक के लिए bye